सब्सक्राइब आज हम आपकी लाया है क्लॉक पार्ट एट आप देख रहें आपने पार्ट सेवेन अभी तक क्लॉक के तक पूरा डिटेल में अच्छे से पार्ट सेवेन तक कवर कर चुके आज पार्ट एट है हाना तो बहुत जादा इदो तर भागिया मत एक बार डिटेल आपको चाहिए एक बार पुरा कंटेल डिटेल हम इसा अकली फूरसत हो जाई ठीक है तो हम लोगों ने जो अभी तक बाते कर लिए जो हम लोगों ने कवर किया अभी तक पूरा तो हम लोग ने पार्ट सेवेन में भी क्या-क्या कवर किया थुरा से देखेंगे आपके इंगल बीट्वी नीडल ओवर लैपिंग में 0 डिगरी 90 डिगरी 180 डिगरी मीरर इमेज कल हमने एक टॉपिक और अच्छे से आपको कवर कराया है एक और कवर कराया है ठीक है कि जिसका नाम था कि फास्ट एंड कि फास्ट एंड स्लो या लेट आप बोल सकते हो घड़ी अगर मालो कुछ मिनट तेज हो जाया धीमे हो जाया तो हमने यह नियम बता दिया था आपको कि साथ सो बीस बाई एक्स का नियम लगा देना ठीक है वरना पार्ट सेविन में जाके पूरा अच्छे डिटेल में दे देखेंगे अब धियां से टा वास्ट एंड स्लो ही रहेगा डा यह बट बिटिवीन टू इससपेसिक हर्ट अचा इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यहां पर यह हुआ अछे समझेगा यहां पर बोलेगा ऐसा कि वही सुबा देखा तो आठ मिनट लेट था सुबा आठ बे जब उड़ के देखे तो घड़ी आठ नट लेट थी लेकिन उसी दिन साम को देखे तो घड़ी जो थी आठ नट तेज हो गई तो आप बोले ही दिन में एक बार स्लो एक बार तेज ऐसी कोंसी स्पीडियो गों ती खतरनाक तरीके से भिगड रही है कल सुबा में लेट थी और साम तक में फास्ट हो गई कल आपने ये देखा था कि एक ही बार आपने देखा तो आट मिनट लेट थी तो कब सही समय होगा आपको इबताना है अब एक्जामनर ये बोल रहा है कि भीया ऐसा है सुबा आट में देख रहे हो तो आट में लेट था साम के चार में देख रहे हो तो आट में फास्ट है तो सही समय कब रहा होगा तो आप बोले इनी दोलों के बीच में रहा होगा ना तो देखते हैं हम इस चीज़ों समझने के लिए चलों तो आज हम लोग फाइंड करेंगे फास्ट एंड फास्ट एंड लेट बिट्वीन टू स्पेसिफिक आर्स मतलब किनी दो निश्चित समय के बीच में घड़ी कब तेज होती है और कब धीमे होती है इस कंसेप्ट को लेकर पकड़के चलेंगे तो बहुत ज्यादा मैं आपको टहलाने वाला नहीं हुग यहां पर बस आप सिंपल से जान जाना एक नियम लिख रहा हूं मैं टोटल आर मिनी इड है इंटु लेट मिन्हां मिननत को आप यहां समझेंगे थोड़ा सा यहां समझेंगे चीज़ को कि लेट मिनटं चलो मैं बता दूंग लेट मिन क्या ट्रामा रहांहे होों मि personnल कर देखो क्या ड्रामा है यहांपे एक बार घरी तेज हो गी एक बार दीमे होगी तब लेट मिनट प्लस साथ मिनेट इन दोनों को आप जोडएंगे तो आपका क्या कहलाएगा तो आप बुलेंग उसको भो लो बोलते प्लाख सोट total r क्या होग तब total r को समझेगा अच्छे से total dár क्या हूँ पर समझेग चीज को total r यहे कि भाइया क्यों एक क्यों होगा पहले क्या क्यों है और एक वाद वाला समय ठीक है तो आप दोनों को जोड़ से तो वह कहलाइगा टोटल जोड देंगे कि मतलब किया इन दोनों को मत जोड देना यह आप कह सकते हो करें चाहिए तरीकτη समझाना चाहूं मैं आपको चलो अगर मैं हां देखू तो पहले समय पहले वाला समय और बाद का जो समय होगा मैं समझाऊंगा बी अच्छे सा बस समझते रहो इनके बीच मालू यह बताना हो ओका उनके भीस में कुछ रीजी कि तो और वलेंग टोटल 8 बाकी लेट Minor आपको दी आहीं होगत कोछ इसको समंझेंगे ठीक है चलो है मखुस्चन की तुरू समझेंगे बहुत बड़े हैं बहुत प्यारा कंसेट अरहम सब को है चल देखते तो question पहला हम यह देखेंगे कि जिसे माल लीज़े कि एक विक्ति था सुबा उसने देखा आठ बजे जब उसने सुबा आठ बजे देखा ठीक है सुबा उटने आ क्या किया आठ बजे जब देखा 8 एम पर तो उसने notice किया कि घड़ी जो थी घड़ी जो थी वो क्या थी 8 मिनट लेट थी 8 मिनट लेट थी फिर जब उसी बंदे ने साम को 4 बजे देखा कितने बजे देखा 4 पिम पर उसी दिन की बात कर रहो तो उसने ये देखा कि 8 मिनट अब घड़ी क्या है 8 मिनट घड़ी क्या है अब यह fast यहां पर लेट चल रही तो आप बताओ, यह सही समय कब दिखाई होगी कब इसने दम सही समय आपके लिए लिखाए हो गा तो आप बोलोगे तो हमें क्या लेखना है, total r upon total minute टोटल r square to total minute into late minute, यही तो नियम लगाना है ठीक है यह नियम लगा जाएंगे वारा अंसर आजाएंगे बहुत जादा नहीं कर दो कैसे समझेंगे और बताना है कि आठ से चार तक जाना है तो यहां से यहां तक जाने में कितने घंटे लगे आपको तो लेट मिनट प्लस फास्ट मिनट कितना है तो आप बोलेंगे लेट मिनट आपका आठ है और फास्ट मिनट भी आपका आठ है तो दोनों को जोड़ देंगे इंटू करना है केवल लेट मिनट लेट मिनट कितना है केवल आपका आठ है कोई दिक्कत ही नहीं नहीं है ना तो आप बता अगर इसको हम सॉल करें इसको हम सॉल करें तो कितना आएगा तो आप बोलेंग या घड़ी सही दिखाएगी तो परफेक्ट चार किसके बाद तो आप इस चीज को यहां दिजीगा थोड़ा सा चलो परफेक्ट चार किसके बाद तो हमने ये कहा कि जो आपका इनिशियल टाइम होगा इनिशियल मतलब इनिशियल टाइम मतलब जो आपका प्रारंभिक समय होगा जो आपका प्रारंभिक समय होगा वहाँ से आपको चार घंटे एड करना है बस और कुछ नहीं करो तो आप बोलोगे प्रारंबी जो समय था हमारा वो हमारा आठ एम था सुभा का आठ था हमने का चार घंटे जोड़ दो तो आप बोलोगे अब बारा हो जाएगा मतलब दोपहर के बारा दोपहर के बारा बजे घड़ी समय सही दिखाएगा और याद रखे जो समय दिखाएगा इन दोनों के बीच में ही सही दिखाएगा क्योंकि पहले लेट था अब फास्ट हुआ है तो जाइज बाए इतना लेट था कि दिरे दिरे करके पहले सही समय आओगा फिर तो तेज गया होगा तो सही समय में इसा इन दोनों के बीच में आएगा ठीक है चलू एक कोशन और देखते है ताकि आपको सवन में आ सेगा चलू जब सुबह साद बजे हमने देखा क्या देखा साद बजे हमने सुबह देखा तो घड़ी जो थी वो क्या थी तो आप बोलेंगे 6 मिनट क्या थी लेट थी फिर वही समय अगर हमने रात के साम को ये साम को 5 बजी देखा इस बार साम को हमने 5 बे देखा तो वही समय मालूम क्या थी वही समय आपकी 12 मिनट क्या थी ना 12 मिनट फास्ट थी 12 minute fast आप बोलोगे हैं यहां पर लेट दे रहा है यहां पर fast दे रहा है आपसे नियम लगारा है तो आप बोलोगे total r upon total minute इंटू late minute यहीं नियम लगाना है आपको ठीक है चालो तो आप बोलो इस question को solve कर लेंगे बहुत असान तरीके से बता दिया आपने वजा आ गया जैसे देखो हमने का total r क्या है इन दोनों के बीच का आप घड़ी देखेंगे हैं तो बारा एक दो तीन चार पांच छे साथ साथ था साल के पास तक जाना है तो आप बोलेंगे यहां से यहां तक जाना है में total तो एक गंटे दो तीन चार पांच छे साथ आड़ नौ दस तो दस घंटे आगए आपके पास तो आप बोलोगे 10 घंटे आगे total minute क्या है लेट मिनट प्लस फास्ट मिनट इसको 2 आ आप तीन साइए तीन मिनट 8 का मतलब क्या हुआ इसले ना इस चीज़ को चलो टाइम प्लस तीन घंटे बीस मिनट के बाद यही आपको दिखाएगा ठीक है तो आप बोलो किसे सॉल करेंगे हमने का देखो आराम सोजागे इनिशल टाइम क्या था सुबा का साथ बजे ठीक है तो साथ में तीन घंटा बीस मिनट अगर आप जोड़ोगे तो अंसर आएगा दस बज़ के बीस मिनट दस बज़ के बीस मिनट वो भी क्या रहेगा तो सुबा ही रहेगा एम क्या रहेगा एम ठीक है चलो सुबा का एम ही रहेगा ये बात भी आपको सौन में आगे चलो एक कुशन और देखते हैं बहुत आसान तरीके से उतारें कोशी से करेंगे और आप दियान से देखेंगे न तो आपको आजाएगा ठीक है तो दुनिया में ऐसे कोई चीजी नहीं है जो इतना कठीन हो कि आपक देखना नहीं चाहो तो कुछ नहीं होगा आपसे ठीक है ना लोग यहाँ पहाँ खोद के रास्ता बनाते आप कल्यम उठाकि इस भावी से नहीं बना सकते हैं कुछ नहीं होगा फिर आप से चलो देखो अग़ा बाती बूरी लगेंगी मगर बात सच्चा यहीँ है चलो द ब देखा तो समय जो था वह सात मट क्या था अब बोल रहेंगे असा वा अभी मैं यह भी बताूंगा दोनों को छो बतातो मैं भी आपप समझेगा नहीं हम फिर लगाएंगा टोटल आर अपॉन टोटल मिनट इन्टू लेट मिनट यही तो होगा चल तो टोटल आर क्या होगा साड़े छे से आपको तीन तक जाना है स्मार्ठ होंगे आप 12.12.3.4.5.6.7.8.9.10.11 स्मार्ठ होंगे आप नहीं अंगे तो पना देंगे इसी दित्व आएँ आपके पास ठीक है चल तो क्या है बारा तक जाना है तो साड़े छे से साम तीन बजे शे मतलब यहां हो जाएगा ठीक है साड़े छे को मतलब यहीं होगा ना फिर आपको यहां उसे घूम कर आपको 3 बेतागा ना तो पहले आप परफेक्ट आर गिलो ठीक है परफेक्ट आर मतलब जैसे कि मालो यहां से यहां तक तो आदे घंटे होए गो रिया साड़े 6 साड़े 7 गंट वे एक दो 3 4 5 6 7 8 आठ याने कि 3.考 गंटे आदे गंटे भी लोग ना सारे 8 को सारे 8 को आप 17 by 2 लिख सकते हो लिख सकते हो हाँ ठीक है बिल्कुल चलो तो 17 by 2 टोटल लेट टोटल मिनट कितना है तो लेट आपका साथ है फास्ट आपका 3 तो आपने 10 रख लिया इंटू लेट मिनट कितना है तो आपने साथ कर दिया इसे आप सॉल कर लेंगे चलो देखते हैं तो आप बोले सो सॉल करेंगे तो आजाएगा 17 बाई 20 यहां जाए कि मुल्टिप्लाई होगा इतनी बात आपको पता है ना इसके नीचे वन होता यह उपर जाएगा और यहां जाएगा इसे आप सॉल करेंगे कितना आएगा तो आप बोलो केवल फाइब टाइम 19 बाई 20 याएगा और कुछ नहीं जाएगा ठीक है ना इतना आपका समय आगया लेकिन मैं कह रहा हूँ आपको तिदम परफेक्ट समय बताना इनिश्यल में आपको जोड के बताना है तो इनिश्य आप 20 को अगर आप चाहलो यहां पर समझने कोशिस करना कीवत समझो देखो 19 बाई 20 जो है ना वो घंटे में मिनट में करने के लिए 60 से मल्टिप्लाई करो तो जैसे आप जोड लोगे 3 19 कितना आएगा 57 मिनट आया 57 मिनट आया तो देखो ऐसा कैसा तौल करते है तो आप ब बजाए यह 5 गंते जोड़ वह त्ट्रम जैसे ही 5 गंते asking ऑप कमेरा तो पता है कि अपको लेना है 5 गंते और 69 मिनट जोड़ना तो पहले 5 गंते जिसमें 80 लेल जैसे हमने 5 grade 11ड कितने कीतना होगय तो आप बोलोगे पूरे आर कम्प्लीट होने कि जो 30 गंड, 30 गंड, 30 इसको और दे दो, तो आप बोलोगे यह करेक्ट 12 बच जाएगा, लेकिन मैंने का यहां से 30 कम हो गया थे हम बचे कितना, तो आप बोलेगे सर यहां 29, तो आप अराम से जब आट करेंगे तो आप बोल सक 29 के आगया न, ठीक है, तो आप में रहे लगता, आप समझ गया होंगे, ऐसी कोई बात नहीं जो आपको न सौन में आई हो, ठीक है, तो एक चीज़ और ले लेते हैं, फिर आपका लास सिसन यह कंप्लीट करते हैं, चलो देखो, जैसे, जैसे मैं आप से कोश्चन लेता हू जैसे मालो की, चलो एक कोश्चन आपको देता हूँ, 6.15 है, एम का समय है, और 3 मिनट लेट है, ठीक है, और 7 बच के 14 मिनट है, साम का समय है, और इजामनर ने यह बोला, कि ऐसा है, इस बार यहाँ पे 5 मिनट फास्ट है, यहाँ पे लेट था, यहाँ पे क्या है ना कोशन आप ट्राई करो, सही से बताओ किसका अंसर के आएगा, कमेंड में बताना, फिर मैं देखूंगा, आपको कितना आया और कितना निया, फिर मैं आगे उस सेशन पे बात करोगा, ठीक है, फिर आपको एक मुद्धा है, मेरे को यह बताना था, क्यों नहीं हम दोरो से दोर हो रही है, आप 100 मिटर पीछे है, और दो घंटे बाद आप 100 मिटर आगे हैं, तो जाइस बाद आपने साथ चल रहे हैं, लोगों को आपने पाया होगा, तो आप पार गये होंगे, उस चीज को पहले पकड़ा होगा, तो आप आप 100 मिटर पीछे थे, दस साल बाद आप 100 मिटर पीछे तो बैटा आगे कब गए कभी गया ही नहीं तो आगे जाने के लिए आपको चेजिंग करना पड़ेगा तेज होना पड़ेगा पहले आप धीमे रहोंगे फिर तेज होंगे तब उस चीज को आप पाएंगे आप नहीं पाएंगे आप जिन्दगी भी ऐसे ठीक है तो सारी बाते ध्यान देंगे हम लोगना अच्छे टॉपिक कवर किया है ठीक है तो फास्ट लेट बिट्वीन स्पेसिफिक टाइम ठीक है दिखा देता हूं मैं आपको तो आज हम लोगनों जो कवर के और यह फॉर्मला बहुत इंपोर्टन इस चीज को याद रख इन्र, आपको बंगे हम व सारी ड्경 मैं लोगनों लोगनों